आम का नाम तो आम होता है, पर ये होता बहुत ख़ास है। गर्मी का सीज़न आते ही आम की भरमार स्टार्ट हो जाती है और हर घर में आम की रेसिपी बनना। तो उसी सीरीज़ में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ mango ice cream, जो अंदर से एकदम क्रीमी और बाहर से मैंगो फ्लेवर की है। आप मेरा विश्वास कीजिए, ये बाज़ार की आइसक्रीम से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसको। तो आ mango ice cream बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है दो कप फुल फैट मिल्क और इसे एक पैन में डालकर उबालने के लिए रख दिया है। और एक कटोरी में हम लेंगे दो बड़ा चम्मच दूध। अब इस दूध में हम डालेंगे एक चम्मच यानी कि एक टी स्पून कस्टर्ड पाउडर और दो बड़ी वाली चम्मच भर के डालेंगे मिल्क पाउडर। अब इसको बहुत अच्छी तरह से हम मिला लेंगे ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे, क्योंकि अगर इसमें कोई लम्स या गुठली रह जाती है तो दूध में पकते समय भी इसमें लम्स पड़ जाएँगे। ये कस्टर्ड पाउडर और मिल्क पाउडर की स्लरी तैयार हो गई है और हमारा दूध भी बॉयल आ चुका है। देखिए तो इसे चला देंगे और हम गैस की फ्लेम को कम करके जो हमने अभी स्लरी बनाई है इसको हम इस दूध में ऐड करेंगे। और ध्यान रखना है कि जब हम इसको ऐड करेंगे तब दूध को कंटिन्यू चलाते रहना है, वरना तो ये नीचे से तले में लग जाएगी या फिर इसके लम्स बन जाएँगे। तो बस इसीलिए इसको कंटिन्यू चलाते रहें। जैसे ही इसमें एक उबाल आएगा आप देखेंगे कि दूध का टेक्सचर चेंज हो गया है, थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे शुगर। तो शुगर की जगह मैंने यहाँ पर डाली है मिश्री, जो धागे वाली मिश्री होती है ना, इस तरह से इसको मैंने मिक्सी में पीस कर पाउडर बना लिया है और इसको ऐड किया है, क्योंकि जो चीनी होती है वो थोड़ी हेल्थ के लिए ज़्यादा सही नहीं रहती, इसलिए मैंने इसको एक हेल्दी डेजर्ट की तरह बनाया है और इसमें मैंने मिश्री यूज़ की है। अब देखिए यहाँ पे कंटिन्यू इसको चला चलाते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा बन गया है ये, है ना। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो बड़ा चम्मच दूध की मलाई। जो हमारे घर में दूध आता है ना, अब इसे हम जब उबाल कर फ्रिज में रख लेते हैं तो इसके ऊपर एक मलाई की मोटी सी लेयर जो जम जाती है, बस उसी को उतार कर मैंने इसमें डाला है। तो ये मैंने नापा है, ये दो बड़ी दो बड़ी चम्मच है। अब इसको कंटिन्यू हम चलाएंगे। अब यहाँ पे ध्यान रखना ये है कि जब हम इसको ऐड करेंगे इस मिक्सचर में तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। क्यों? क्योंकि अगर हम मलाई को ज़्यादा उबालेंगे तो ये अपना जो इसमें घी होता है ना, जो फैट होता है, इसको रिलीज़ कर देगा और वो ऊपर तैरने लगेगा। अब ये हमारा तैयार हो गया condensed milk. आप इसको बनाकर टेस्ट करके देखना, बिल्कुल वही टेस्ट आता है इसमें जो condensed milk में आता है।
अब मैंने इसको छाना है। आप पूछेंगे छान क्यों रहे हैं? तो छाना इसलिए है क्योंकि मैंने यहाँ पे मिश्री का पाउडर बनाया था और मिश्री में धागे होते हैं, तो उन धागों को निकालने का ये सबसे अच्छा तरीका है, क्योंकि जब आइसक्रीम के बीच में वो मुंह में आएंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे। और दूसरा जो मिल्क में, में जो मैंने मलाई मिलाई है वो भी बहुत अच्छी तरह से मिल जाएगी। चलिए हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरे स्टेप में मैंने यहाँ पे लिए हैं आम, एक किलो आम लिया है और ये चौसा आम है। हमारे यहाँ ये सबसे बेस्ट आम माना जाता है, सबसे मीठा आम होता है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा है, एकदम डार्क येलो, और खाने में भी ये बहुत टेस्टी होता है। तो आपके यहाँ आपके एरिया में जो सबसे बेस्ट आम होता हो आप उसी की आइसक्रीम बनाइए, आइसक्रीम बहुत टेस्टी बनेगी। मैंने इसको इस तरह से बारीक बारीक क्यूब में काट लिया है। अब इसकी एक प्रॉब्लम और है इस आम में कि इसमें थोड़ा सा रेशा होता है, तो उस प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन निकलेगा। जब हम इसकी प्योरी बनाएंगे ना, तब उस प्योरी के भी हम छान लेंगे, जिससे इसका जो बारीक बारीक रेशा है वो भी निकल जाएगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक किलो आम को काट लिया है और थोड़े से क्यूब्स मैंने निकाल कर रख दिए हैं ताकि हम आइसक्रीम की डेकोरेशन कर सकें। बाकी के क्यूब्स को हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं मिक्सी के जार में और इसकी एक फ़ाइन सी प्यूरी बना के तैयार कर लेते हैं। और हमें इसको इतना बारीक पीसना है कि जो इसमें छोटे मोटे रेसे हैं वो भी आराम से पिस जाएं। देखिए कितनी फ़ाइन प्यूरी बनी है। अब इसमें इसके रेसे को निकालने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम इसे एक चलनी में डालकर इस तरह से इस प्यूरी को छान लें। ये देखिए, वैसे तो कोई नहीं निकला है, मैंने बहुत ज़्यादा इसको फाइन पीसा है, लेकिन फिर भी अब इसकी बहुत ही सॉफ्ट आइसक्रीम बनकर तैयार होगी, एकदम क्रीमी क्रीमी। अब तैयार कर लेते हैं क्रीम को। तो ये मैंने ली थी एक कप व्हिपिंग क्रीम, जो कि केक के डेकोरेशन में काम आती है। और अब इसमें ऐड कर लेते हैं ये condensed milk जो मैंने बनाया है अभी। और इसको हमें तभी ऐड करना है जब ये बिल्कुल एकदम ठंडा हो। इसको आप पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लीजिए, बाद में फ्रिज में रख दीजिए। अगर condensed milk थोड़ा सा भी गर्म होगा ना तो ये क्रीम मेल्ट होने लगेगी और आइसक्रीम का टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी स्टेप है कि आप इसको ठंडा कर लें। और बाद में एक स्पैचुला की सहायता से जो साइड में लगा हुआ क्रीम थी उसको भी हम सही से मिक्स कर लेंगे। अब हमारी क्रीम एकदम तैयार हो चुकी है। अब इस क्रीम को हमें लगभग तीन जगह, तीन पार्ट में डिवाइड करना है। एक पार्ट को तो हम अलग सेपरेट एक बाउल में करके रख लेंगे और दो पार्ट इसी में रहने देंगे। अब इस क्रीम में ऐड करेंगे हम मैंगो प्यूरी को।
अब इन दोनों को भी बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। साथ में इसमें डाला है मैंने कच्चा मैंगो एसेंस, क्योंकि इससे खुशबू बिल्कुल और टेस्ट आम जैसा आएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी बताई हुई रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगर और आप इस तरह से आइसक्रीम एक बार अपने घर में ज़रूर बना के देखें, आप यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी बनती है, बाज़ार की आइसक्रीम से भी बहुत ज़्यादा अच्छी। तो यहाँ देखिए आइसक्रीम मेरी सॉरी जो बैटर है आइसक्रीम का एकदम मिक्स हो चुका है। अब मैंने एक इसको एक अच्छा सा कलर देने के लिए एक ड्रॉप जेल कलर डाला है, जो हम वो बनाते हैं ना केक और उसकी जो डेकोरेशन करते हैं उसमें जो कलर यूज़ होते हैं मैंने उसी को ऐड किया है। चलिए हमारा ये बैटर तैयार हो गया है आइसक्रीम का। अब इसको मैंने इसमें जो क्यूब्स निकाल के रखे थे वो सबसे नीचे आ, हम एक लेयर की तरह से कहीं कहीं पर डाल लेंगे और उसके बाद में हम मैंगो वाला मिक्सचर इसमें डाल देंगे। ध्यान रखना है मैंगो वाले मिक्सचर को हमें हाफ हाफ करना है, यानी कि जितना मिक्सचर था उसका हाफ सबसे पहले नीचे डाल देंगे और उसके ऊपर से हम उसको एकसार करने के बाद में जो हमने क्रीम निकाल के रखी थी एक तिहाई क्रीम, उसी को हम अब डाल देंगे। अब इस क्रीम के ऊपर बाकी का जो बचा हुआ मैंगो का मिक्सचर है वो इसको एकसार कर कर इसको फैला देंगे। और ध्यान रखिए यहाँ पर आप किसी बड़ी चम्मच से इसको फैलाइएगा, क्योंकि जब मैंने ये डाला था ना एकसार करके एक एक धार बना के जो डाला था तो वो बीच में जो क्रीम वाला मिक्सचर था उसमें गड्ढा सा हो गया, क्योंकि ये जो मिक्सचर है मैंगो वाला ये थोड़ा सा भारी है और क्रीम का मिक्सचर हल्का होता है, इसलिए इसके ऊपर से वो दब गया। अब इसके ऊपर हमने जो क्यूब्स बचा के रखे थे इस तरह इसको डेकोरेट कर लेंगे डालकर। देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी। ये काम मेरा तैयार हो चुका है, पूरा हो चुका है। इसके अभी से जो मैंने जिस बाउल में मैंने आइसक्रीम जमाने के रखा है इसको एयर टाइट करने के लिए मैं सेलोफिन से इसको कवर कर दूँगी। ये काम ज़रूरी है करना, क्योंकि वरना इसमें आइस क्रिस्टल बन जाएंगे और आइसक्रीम हार्ड हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं ये आइस ब्रिक कितनी आराम से निकल गई है और वाह कितनी अच्छी लग रही है देखने में। अंदर एकदम जो क्रीम का लेयर है वो कितनी अच्छी तरह से विजिबल हो रहा है और कितनी स्मूथ कट रही है। आप देख सकते हैं चाकू काटने से आराम से कट गई है। अब मैं इसको दिखाती हूँ आपको। देखिए इसका टेक्सचर अंदर से कितनी कलरफुल सी लग रही है देखने में और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो चलिए इसको हम कर लेते हैं सर्व। और आप भी अपने घर में ये आइसक्रीम ज़रूर बनाएं, बच्चों को बना के खिलाएं। और गर्मियों में जो कोई गेस्ट आए तो उसे ज़रूर टेस्ट कराएं, वो आपकी तारीफ़ें करते करते नहीं थकेगा। और मुझे कमेंट्स में लिख के बताएं कि ये रेसिपी कैसी बनी है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई आइसक्रीम के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।